नमस्कार दोस्तों, Mr Tony tech यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि phonepe को किस तरह से आप परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। अगर आप इसको डिलीट कर देते हो देन इसके बाद आपका phonepe कहीं नहीं दिखेगा, कहीं भी कोई भी इस नंबर पे पेमेंट सेंड नहीं कर पाएगा, पैसा नहीं भेज पाएगा। तो किस तरह से करना है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और वीडियो को ध्यान से देखना है। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर प्रोफाइल वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। इस पर जाने के बाद आपको अकाउंट वाले सेक्शन पर जाना है। इस पे जाने के बाद आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा इससे अनलिंक कर लेना। अनलिंक करने के बाद अब आपको बैक हो जाना है, देन होम स्क्रीन पे आ जाना है। अब आपको करना क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखो। अगर आप ध्यान से देख लेते हो तो आप इजीली इसको परमानेंटली डिलीट कर पाओगे। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिख जाता है। आपको यहाँ पे ऊपर में क्वेश्चन मार्क वाला ऑप्शन दिख जाता है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन दिख जाते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे प्रोफाइल वो पेमेंट वाला ऑप्शन दिख जाता है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने फिर से ऑप्शन दिख जाते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे माई phonepe प्रोफाइल वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो फिर आपके सामने यहाँ आ जाता है माई phonepe अकाउंट डिटेल्स, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो फिर आपके सामने तीन ऐसे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पे फर्स्ट में आ जाता है चेंजिंग और डिलीटिंग डिटेल्स, लेकिन इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। आपके सामने आ जाता है डीएक्टिवेट phonepe अकाउंट, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हो लेकिन ये डीएक्टिवेट नहीं होगा, यहाँ पे आपका परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। और अगर आप इसको वापस लाना चाहते हो तो ईजिली वापस भी ला सकते हो, वो भी मैं आपको बता दूंगा किस तरह से इसमें करना है। अब आपके सामने आ जाता है यहाँ पे डीएक्टिवेट अकाउंट टेम्प्रोरी। अगर आप टेम्प्रोरी डीएक्टिवेट करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पे परमानेंटली क्लोज करना चाहते हो अपने phonepe अकाउंट को तो इस पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे परमानेंटली डिलीट करना चाहता हूँ तो नीचे वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर ऐसे ऑप्शन आ जाते हैं। इसमें आपसे पूछा जाता है कि आप क्यों इसको डिलीट करना चाहते हो, तो I am surrender my SIM card, नहीं मैं सरेंडर नहीं कर रहा हूँ। आपका जो भी यहाँ पे रीज़न होगा वो चूज कर लेना है। आप phonepe से हैप्पी नहीं हो, खुश नहीं हो, I have another phonepe account, तो आपको यहाँ पे I have another phonepe account choose कर लेना है, ये बेहतर रहता है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे आपके सामने ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, इसको आप इजीली पढ़ लोगे। अगर इसमें से कोई भी ऐसा गलती हो जाता है तो आपका फिर से अकाउंट डिलीट नहीं होगा, मतलब आपका यहाँ पे जो भी ऑटो पे है वो यहाँ पे बंद रहना चाहिए, एक्टिव नहीं रहना चाहिए। देन आपका यहाँ पे मिनिमम केवाईसी भी होना चाहिए, जो भी अमाउंट होगा आपका यहाँ पे विड्रॉ रहना चाहिए। उसके बाद आपका जो भी वैलेट में बैलेंस नहीं रहना चाहिए। उसके बाद आपका यहाँ पे यूपीआई लाइट क्लोज रहना चाहिए। देन आपका गिफ्ट कार्ड में कोई भी बैलेंस नहीं रहना चाहिए। फिर आपका अकाउंट ईजिली क्लोज कर दिए जाएंगे। अगर इसमें से कोई भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है तो आपका phonepe क्लोज नहीं होता है, phonepe अकाउंट डिलीट नहीं होता है। तो आई होप आप समझ गए होंगे। और यहाँ पे अनलिंकिंग योर बैंक अकाउंट, आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा यहाँ पे अनलिंक कर लेना है। योर पेमेंट रिमाइंडर, एड्रेस और जो कुछ भी सेव डिटेल्स है ये आपका सुरक्षित रहेगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगा। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे नीचे में आ जाता है आपके सामने यहाँ पे डीएक्टिवेट phonepe account, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको थोड़ी देर वेट कर लेना, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। तो देख सकते हो मेरे सामने इस तरह का इंटरफेस आ चुका है, इसलिए आ चुका है। मेरे अकाउंट में कुछ पैसे में बैलेंस बचे हुए हैं, गोल्ड में कुछ पैसे में हैं जो जिसको हम विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। अपने गोल्ड में पेमेंट फिर से गोल्ड को परचेस करना होगा क्योंकि उसमें कुछ पैसे बचे हुए हैं। देन हम उसको विड्रॉ करेंगे तो मेरा ये अकाउंट क्लोज होगा। अभी अकाउंट क्लोज नहीं होगा। अब आपको करना क्या होगा, अगर आप में बैलेंस नहीं बचा हुआ है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस नहीं आएगा। आपके सामने यहाँ पर आएगा डिलीट अकाउंट, आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। देन आपको यहाँ पे कुछ टिकट नंबर दिए जाएंगे, उसको आप कॉपी कर लेना है। आपको जैसे आप इसको कॉपी करके बैक हो जाओगे, यहाँ से बैक होने के बाद आपका जो भी अकाउंट है क्लोज कर दिए जाएंगे, आपको यहाँ से लॉग आउट कर दिया जाएगा। अगर आप इसको लॉगिन कर लेते हो तो आपका यहाँ पे phonepe डिलीट नहीं होगा। तो आई होप समझ गए होंगे आप। आपको यहाँ पे लॉगिन नहीं करना है। अगर आप यहाँ से लॉग आउट कर दिए जाते हैं आपको तो कुछ दिन वेट कर लेना, आपका परमानेंटली डिलीट कर दिए जाएंगे। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।